नमस्कार, मेरा नाम है Devendra Sharma, performance tutor में आप सभी का स्वागत है। In this video lecture we are going to start the summary of class ninth NCERT geography. ठीक है, चैप्टर का नाम है India's India size and location. ठीक है, इस चैप्टर को हम पढ़ने वाले हैं। आपको मेरा ये वीडियो यदि अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और, और लाइक करें। ठीक है, हाँ आगे बढ़ते हैं। Okay, India is one of the ancient civilization in the world. India क्या है, एक one of the ancient civilization जो विश्व के हैं उनमें से एक India है। ठीक है, मतलब यहाँ पर इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कर बात चल रही है। ठीक है, It has achieved multi-face, uh, multifaceted uh, faceted social economic progress during the last five decade. ठीक है, मतलब इसने क्या है, मल्टी फैसेटेड, मतलब मल्टी फैसेटेड का मीनिंग होता है अनेक प्रतिभाओं से संपन्न। ठीक है, मतलब आपके पास बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं कि आप किसी कंट्री को क्या है कंसीडर कर सकते हो। ठीक है, having many aspects to be considered. ठीक है, इसको बोलते हैं मल्टी फैसेटेड्स, अनेक प्रतिभाओं, जहाँ पर अनेक प्रतिभाएँ मतलब बहुत सारी प्रतिभाएँ हैं उसको बोलते हैं मल्टी फैसेटेड। ठीक है, ओके, तो आप लास्ट फाइव डिकेड्स से, लास्ट फाइव डिकेड मतलब one decade is equals to ten years, तो फिफ्टी ईयर्स की बात चल रही है, फिफ्टी ईयर्स। ठीक है, लास्ट फिफ्टी ईयर्स से इसने बहुत सारी जो है economic progress, social economic progress achieve की है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। It has moved forward forward displaying remarkable progress in the field agriculture, industry, technology and overall economic development. ठीक है, मतलब इसने क्या है, इसने बहुत सारी रिमार्केबल प्रोग्रेस मतलब बहुत सारी प्रोग्रेस की है किस किस फील्ड में, चाहे वो एग्रीकल्चर का फील्ड हो या इंडस्ट्री का फील्ड हो, ठीक है, या टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो या फिर ओवरऑल इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। लास्ट फिफ्टीन ईयर्स में India ने बहुत कुछ अचीव किया है। तो India has also contribute significantly to the making of world history. ठीक है, India ने कहाँ कंट्रीब्यूट किया है, world हिस्ट्री में भी अपना बहुत बड़ा स्थान स्थान हासिल किया है। ठीक है, world हिस्ट्री के अंदर भी। तो हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो क्यों क्यों नाम इतनी अच्छी कंट्री जिसने कि जिस जिसका एक एंशिएंट सिविलाइजेशन में भी भाग रहा है, ठीक है, और world हिस्ट्री में भी इसने बहुत अच्छा प्रोग्रेस किया है और लास्ट फिफ्टीन ईयर्स से जो कि अपना इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर रही है। ठीक है, तो क्यों ना इतनी अच्छी कंट्री के बारे में देखा जाए कि उसकी location कहाँ है, उसकी साइज़ क्या है, इन सब के बारे में हम पढ़ें। ठीक है, इस लेक्चर में सिर्फ मैं location के बारे में पढ़ाने वाला हूँ। ठीक है, कि India का location कहाँ है। ठीक है, तो हम पढ़ते हैं। India is a vast vast country. ठीक है, India क्या है, वास्ट कंट्री है, जैसा कि आपको यहाँ पे मैप में देख सकते हैं। India क्या है, वास्ट कंट्री है, lying entirely in the northern northern hemisphere. ठीक है, जो कि कहाँ पर पाई जाती है, नदर्न हेमिस्फीयर। तो ये जो आपको ये एरिया दिख रहा है, ठीक है, इसको बोलते हैं नदर्न हेमिस्फीयर, इसको बोलते हैं सदर्न हेमिस्फीयर। ठीक है, ये ग्लोब को टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है पूरी अर्थ को, Northern hemisphere, southern hemisphere. तो India कहाँ पर आ, पाया जाता है? जो नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, जो नॉर्थ ईस्ट, जो नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर है, मतलब ये जो इलाका है इसको नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर कहा जाता है। तो India वहाँ पाया जाता है, पर हम क्या कह देते हैं, सिर्फ नॉर्थर्न हेमिस्फीयर पढ़ना है अभी इस क्लास में आपको, ठीक है। Okay, the man land extent, ठीक है, लैंड एक्सटेंट मतलब कहाँ से कहाँ तक ये फैला हुआ है, ठीक है, between latitudes and the longitudes, ठीक है। सबसे बड़ा कन्फ्यूजन जो कि बच्चों को रहता है कि लैटिट्यूड्स क्या होता है, तो ये जो लाइन आपको दिख रही है, ठीक है, ये जो लेटी ले, लैटिट्यूड मतलब जो लेटी हुई लाइन दिख रही है, जो कि हॉरिजॉन्टल लाइन्स है, इनको बोलते हैं हम क्या, लैटिट्यूड्स। और ये जो इस टाइप से जो दिख रही हैं आपको, इनको क्या बोलते हैं, लॉन्गिट्यूड्स। तो इनको लेट इनको लैटिट्यूड कहा जाता है और इनको लॉन्गिट्यूड कहा जाता है, ठीक है। तो ये इस टाइप से हम देखते हैं किस टाइप से, इन्हीं के माध्यम से हम पढ़ते हैं कि किस टाइप से लैंड को एक्सटेंड किया गया है, ठीक है। तो अब पढ़ते हैं, तो यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, यहाँ पर लिखा हुआ है eight degree four minute north. इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे, eight degree four minute north, ठीक है, मतलब एट, एट को एट ही कहा जाएगा, जो ऊपर डॉट दिख रहा है इसको डिग्री कहते हैं, फोर, ठीक है, और जो ऊपर इस टाइप का सिंबल दिख रहा है इसको बोलते हैं क्या, मिनट, मिनट, इसको मिनट कहा जाता है। और नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ, नॉर्थ यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, and the thirty seven degree six minute north, ठीक है, मतलब नॉर्थ क्यों कह रहे हैं कि ये जो एरिया है, ठीक है, ये नॉर्थ में, ये यहाँ, ये जो एरिया है ये नॉर्थ, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ठीक है, तो यहाँ पर ही इसका एक्सटेंड हो रहा है, ठीक है, ये सदर्न हेमिस्फीयर ये नीचे आ रहा है, यहाँ, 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 यहाँ नीचे आ रहा है सदर्न हेमिस्फीयर, तो India पूरा कहाँ है, पूरा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक है। तो यहाँ की लेटीट्यूड्स और किसी किस में लिखे जाएंगे, वो भी नॉर्थ के साथ लिखे जाएंगे, ठीक है, यदि नॉर्दर्न, नॉर्दर्न, नॉर्दर्न एक्सटेंट की बात चल रही है, ठीक है, यहाँ पर, तो यहाँ पर इनको भी क्या है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, इसलिए India नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो इसको नॉर्थ लिखा हुआ है, ठीक है। तो eight degree four minute north, ठीक है। अब डिग्री, डिग्री का मतलब कि आप देखिए कि जो डिग्री है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ से लेके ये क्या है, इक्वेटर है, ठीक है, ये क्या है, इक्वेटर, यहाँ से लेके तो यहाँ तक जो पोल है, नॉर्दर्न पोल है, यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल बनता है, मतलब यहाँ एंगल कहाँ बनेगा, यहाँ बनेगा, तो कितना बनता है, ये नाइन्टी डिग्री एंगल बनता है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल बनता है वो नाइन्टी डिग्री बनता है। तो ये एंगल, तो यहाँ से मैं यदि ये यहाँ पर लाइन डालूँ, ठीक है, यहाँ से यदि मैं लाइन लाइन डालता हूँ तो ये फिफ्टी डिग्री की बनेगी, ये कितना थर्टी डिग्री बनेगा। तो ये जो यहाँ पर जो आ जाता है आपका, यहाँ पर जो पॉइंट आता है, मतलब यहाँ पर जो पॉइंट आता है वो क्या है, eight eight degree four minute north, ठीक है, eight degree four minute north यहाँ पर जो कि साउथ में है, और thirty seven degree six minute north, ठीक है, और जो कि आपको यहाँ जम्मू कश्मीर के टॉप में दिखा, ठीक है, thirty seven degree six minute north. And the longitude, यदि हम लॉन्गिट्यूड अब इस टाइप से बात करें, ठीक है, इस टाइप से बात करें, ठीक है, तो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट की बात करें तो sixty eight degree seven minute east, अब इसमें ईस्ट कहा जाएगा पूरे में ईस्ट, क्योंकि अब ये मैंने बोला था कि इसको नॉर्थ ईस्टर्न रीजन कहा जाता है, ठीक है। तो हम देखिए कि ये जो है ये गुजरात, ठीक है, और इधर यहाँ पर आपको मिलेगा ये इधर north east north north east states जो है हमारे यहाँ, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का जो एक्सटेंट है ये कहाँ है, sixty eight degree seven east से तो ninety seven, ninety seven degree twenty five minute east, ठीक है, sixty eight degree seven minute east से, से तो ninety seven degree twenty five minute east तक, ठीक है। तो सिक्सटी एट डिग्री यहाँ पे, यहाँ पे मिलेगा और ये ninety seven degree twenty five minute east आपको इधर मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, समझ में आया ना, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ओके। अब बोलते हैं द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जो कि हमारे यहाँ India से गुजरती है, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कि हमारी India से गुजरती है, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कि ये रही, ठीक है, ये जो दिख रही है ना, ये थर्टी डिग्री इसके नीचे ही है बिल्कुल, ठीक है, जो क्या आएगा twenty three degree thirty minutes north, thirty minute north, तो थर्टी डिग्री यहाँ दिख रहा है आपको, ठीक है, थर्टी डिग्री यहाँ दिख रहा है तो उसके नीचे ही आएगा ट्वेंटी थ्री, क्योंकि फिफ्टीन डिग्री यहाँ है, जीरो यहाँ है, तो ऊपर जाएंगे तो twenty three degree thirty minute north ऊपर आएगा। डिवाइड द कंट्री, ठीक है, कंट्री को क्या किया गया है, डिवाइड किया गया all, all, divide the country into almost two equal parts, ठीक है। अब ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है, जो कंट्री को क्या दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है, ठीक है, ये बोल रहे हैं। To the south east and the south west of the mainland, ठीक है, साउथ ईस्ट, ठीक है, साउथ ईस्ट, सॉरी आगे बढ़, इसको थोड़ा ऊपर, ठीक है, हाँ ठीक है, साउथ ईस्ट, ठीक है, ये जो मिलेगा आपको साउथ ईस्ट, ठीक है, south east and the south west of the mainland lies the Andaman and Nicobar. मतलब अब क्या है, इसको डिवाइड करती है नॉर्थ अपर पार्ट्स में, जो कि क्या है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर जो साउथ ईस्ट, ठीक है, साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट ये, ठीक है, फिर से थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ मैं इसको, ठीक है, तो साउथ, साउथ ईस्ट ये वाला और साउथ वेस्ट ये वाला, तो आपको क्या मिलेंगे यहाँ पे दो आइलैंड, आइलैंड मिलेंगे, ठीक है, अंडमान निको, निकोबार एंड the Lakshadweep island मिलेंगे, ठीक है। तो कैपिटल क्या है अंडमान एंड निकोबार की, पोर्ट ब्लेयर, पोर्ट ब्लेयर और लक्षद्वीप की जो कैपिटल है वो आपको कमेंट बॉक्स में नीचे लिख कर बताना है, ठीक है, क्या है इसकी कैपिटल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अंडमान निकोबार, ठीक है, जो कि अंडमान एंड निकोबार, अंडमान एंड निकोबार और लक्षद्वीप, अब इसकी पोजीशन देख लें कहाँ पर है। अंडमान एंड निकोबार वो आपको कहाँ मिलेगा, बे ऑफ बंगाल में मिलेगा। अंडमान एंड निकोबार कहाँ मिलेगा आपको, बे ऑफ बंगाल में मिलेगा। और लक्षद्वीप कहाँ मिलेगा आपको, यहाँ मिलेगा, ठीक है, अरेबियन सी में, ठीक है। ये इसकी ज्योग्राफिकल location हो गई, ठीक है। अब ये आगे बोल रहे हैं, ठीक है, find out the extent of this group of island from your atlas, ठीक है, जो कि आपके पास एटलस की बुक है उसमें से उस, उस बुक से आप जो है इसका ज्योग्राफिकल एक्सटेंट है किन ये दो आइलैंड्स का उस वो बताइए। तो मैं आपको बता देता हूँ अंडमान एंड निकोबार, ठीक है, अंडमान एंड निकोबार, अंडमान एंड निकोबार का जो एक्सटेंट है वो क्या है, sixty four degree, sixty four degree five minute north, ठीक है, नॉर्थ से तो forty degree north लैटिट्यूड्स, ठीक है, लैटिट्यूड्स, ठीक है, ये है, ओके। और जो और क्या है, 92 डिग्री, 92 डिग्री से तो, ये सब कर देता हूँ, 92 डिग्री से तो 94 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है, ईस्ट लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है, ये लिख लीजिए, आपको काम आएगा। और यदि हम सदर्न, सदर्न मोस्ट पॉइंट की बात करते हैं, ठीक है, यदि India का यदि सदर्न मोस्ट पॉइंट, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है, काफ़ी एग्जाम्स में पूछा गया है कि जो India के यदि सदर्न मोस्ट पॉइंट की बात करते हैं तो क्या है, वो है इंदिरा पॉइंट, ठीक है, वो क्या है, इंदिरा पॉइंट, ठीक है, जो कि 2004 में सुनामी के कारण डूब, जो है डूब गया था, ठीक है। तो इंदिरा पॉइंट आपको कहाँ मिलेगा, सॉरी इंदिरा पॉइंट में आपको मिलेगा, तो, तो इंदिरा पॉइंट आपको मिलेगा यहाँ पर, ठीक है, जो अंडमान एंड निकोबार है वहीं उसके नीचे ही सब इंदिरा पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। आगे के लेक्चर्स देखने के लिए जुड़े रहिए परफॉर्मेंस tutor के साथ। Thank you, धन्यवाद।